नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी में। आज अपने इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश टीईटी यानी यूपी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट 2016 प्राइमरी लेवल के क्वेश्चन पेपर के बारे में बात करेंगे। क्वेश्चन पेपर में हम भाग दो जो भाषा हिंदी है उसके क्वेश्चंस के बारे में जो 31 से 60 तक दिया हुआ है उसके बारे में बात करेंगे अपने आज इस वीडियो में। इसके अगले वीडियो में हम बात करेंगे इन क्वेश्चंस के आंसर्स के बारे में। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि क्वेश्चंस कौन कौन से इसमें। जो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन दिया हुआ है इसमें पूछा है कि समष्टि का विपरीतार्थी शब्द क्या है। तो इसमें पूछा है समष्टि का जो अपोजिट वर्ड है या हम कह सकते हैं एंटोनिम, वो पूछा है इसमें कि क्या होगा इसमें। नेक्स्ट इसमें क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, करपट का तद्भव शब्द है। तत्सम और तद्भव शब्द होते हैं, ठीक है। तो तत्सम शब्द करपट दिया हुआ है, हमको तद्भव शब्द बताना है कि इसका क्या होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द युग्म शुद्ध है। शुद्ध शब्द युग्म हमको इसमें से बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में है अर्धस्वर हैं, अर्धस्वर कौन से होते हैं उसके बारे में बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, चोर की दाढ़ी में तिनका, इस मुहावरे का अर्थ बताना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, एक बार कही बात को दोहराते रहना, वाक्यांश के लिए एक शब्द। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में ये पूछा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, बुद्धिहीन शब्द व्याकरण की दृष्टि से किस संवर्ग में है। इसमें बताना है हमको जो बुद्धिहीन शब्द है वो व्याकरण की दृष्टि से किस संवर्ग में आता है। तो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया दिया हुआ है ऑप्शंस में, इनमें से चूज करके बताना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, छत से ईंट गिरी वाक्य में कौन सा कारक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में संधि विच्छेद का क्वेश्चन है, इसमें पूछा है महोरिम का संधि विच्छेद क्या होगा, ठीक है। आते क्वेश्चन नंबर फोर्टी पर, चालीस, इसमें है चराचरम यानी कि जगत में कौन सा समास है, समास पूछा है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, अभ्यागत शब्द में कौन सा उपसर्ग है, उपसर्ग का नाम। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, रमणीय में कौन सा प्रत्यय है, इसमें से हमको प्रत्यय बताना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, बोरों सबय रघुवंश कुठार की धार में बारन बजी सरथही, बान की वायु उड़ाव के लक्षण लक्ष्य करो अरिहा समर्थही। तो इस वाक्य में बताना है, इस पंक्ति में, दोनों पंक्तियों में कौन सा रस जो है है, ठीक। नेक्स्ट इसमें क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, श्री गुरुचरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार, बरनउ रघुवर विमल जस जो जायक दायक फल चार। इसमें बताना है कि छंद कौन सा है, ठीक है। रामायण की ये पंक्तियां हैं, इनमें से हमको बताना है छंद कौन सा है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, वाक्य शुद्ध है, इनमें से बताना है कौन सा वाक्य जो है वो शुद्ध है, कोई इसमें जो है गलतियां नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, इन शब्दों में कौन सा शब्द हिंदी शब्दकोश में सबसे अंत में आएगा।
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, हिंदी गद्य शिक्षण की पाठ्य योजना का उद्देश्य या कथन आता है, उसके बारे में बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट में शब्द का अर्थ स्पष्ट करते हुए कौन सा तरीका सर्वाधिक उपयुक्त है। वाक्य प्रयोग दिया है, इसमें भ्रमण है, वाक्य व्याख्यान है। नेक्स्ट है चित्र निर्माण, तो इसमें से बताना है हमको। नेक्स्ट है इसमें फोर्टी नाइन, भाषा शिक्षण की पद्धति नहीं है, इनमें से कौन सी है जो शिक्षण पद्धति नहीं है इनमें से। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, बालक की प्रारंभिक शिक्षा उसकी मातृभाषा में दी जाए यह मानना है, तो किस विधि का मानना है जो है। नेक्स्ट फिफ्टी वन में है व्याकरण शिक्षण के लिए उपयुक्त नहीं है, कौन सी प्रणाली उपयुक्त नहीं है। फिफ्टी टू में पूछा है कि आनंद कादम्बिनी पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता था। फिफ्टी थ्री में है आदि काल की रचना, इसमें पूछिए कि आदि काल की रचना कौन सी है, तो वो बताना है फिफ्टी थ्री में। फिफ्टी फोर पे आते हैं, इसमें है काहेरी नलिनी, नलिनी तू कुमलानी तेरे ही नाल सरोवर पानी, पंक्ति के रचनाकार कौन है, ये बताना है हमको। नेक्स्ट है इसमें फिफ्टी फाइव, इसमें जो भी आंसर स्टिक हैं वो सही नहीं है, ठीक है, तो कृपया आप इन आंसर्स पे अभी फ़िलहाल ध्यान न दें, इनके उत्तर मैं अपने अगले वीडियो में सारे दे दूंगा विद डिस्क्रिप्शन उसके साथ में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव में पूछा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध संग्रह कौन सा है। नेक्स्ट है फिफ्टी सिक्स में राष्ट्रवादी कवि रामधारी सिंह दिनकर को उर्वशी के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार किस वर्ष प्रदान किया गया था। फिफ्टी सेवन में है निरामिष किसे कहते हैं, ठीक है। अगला है इसमें शहद शब्द क्या है, तत्सम है, तद्भव है, आगत है या देशज है, ठीक है। फिफ्टी नाइन में है वनिता शब्द का प्रयोग किस अर्थ में होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी में पूछा है मुकुंद किसका पर्याय है। तो ये बात थी उत्तर प्रदेश TET 2016 primary level question paper की। इसमें आ, मैंने बात की हिंदी सेगमेंट के क्वेश्चन पेपर की। आप सभी से अनुरोध है कि इस स्क्रीन पर बाएं और दाएं साइड में आ रहे वीडियोस को भी आप ज़रूर देखें, और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको समय-समय पर इस चैनल पर जो भी वीडियोस अपलोड हो रहे हैं उसकी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।